हेलो गाइज इन दिस वीडियो वी अपने प्रोफाइल पर जाना है और आपको राइट साइट में ऊपर कॉर्ण पर देख पा रहे हैं उसके बाद आपको यहां पर एक उप्सन देखने मिलेगा सेटिंग्स एन प्रेवेंसी तो उस पर आपको क्लिक करना है तो यहां पर आपको अगयन एक उप्सन देखने मिलेगा अकाउंट सेंटर तो उस पर आपको अगयन क्लिक करना है और अब यहां पर आपको sharing across profiles दिखेगा उस पर आपको click कर देना है click किया आपने अब यहाँ पर वो account select कर लेना है वो Instagram account select कर लेना है जिससे आप कोई भी story post करते हैं तो वो automatic आपके Facebook account पर चली आती है तो हमने select कर लिया आपने भी select कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे automatically share तो इसको हमने off कर देना है यहाँ पर आपको भी click करके off कर लेना जैसा कि हम यहाँ पर कर रहे हैं ठीक है हमने दोनों off कर दिया अब हम back चले जाएंगे हमारा यह process complete हो गया अब back चलके आपको दिखा देता है कि setting off करने के बाद हमारा work करता है नहीं करता तो हमने सब कुछ cut कर दिया उसके बाद again हमने instagram open किया open करने के बाद your stories पर click किया click करने के बाद कोई भी यहाँ पर photo हम ले लेते हैं ठीक है अब यहाँ पर your story के जगे पर जहाँ पर facebook का icon आता था वो अब नहीं आ रहा तो इसका मतलब यह है कि हमारा setting वर्क कर रहा है so guys video पसंद आए हो video helpful रहे हो तो please आप video को like ज़रू कर देना अगर आप channel पर नए हो तो please आप subscribe कर देना thank you for watching the video give this video a big thumbs up goodbye में आप से नहीं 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 नहीं